हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल thefocustrader में। आई होप कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। और गाइस, यहाँ पे आपको मैं 15 अगस्त यानी कि हैप्पी इंडिपेंडेंस डे की आपको सभी को शुभकामनाएं देना चाहूँगा। जो भी मेरे ऑल मेंबर्स हैं, यूट्यूब मेंबर्स हैं और जो भी यूट्यूब वीडियोस को मेरे देखते हैं, उन सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएं। तो अब चलिए गाइस, यहाँ समझते हैं सिल्वर के बारे में। सिल्वर में तो मैंने पहले भी प्रिडिक्शंस किए हैं और काफ़ी सटीक एनालिसिस हुआ है मेरा यहाँ पे। और अभी यहाँ पे कुछ एक चीज़ें हैं, वो कुछ एक आपको पॉइंट में आपको समझाना चाहूँगा कि यहाँ पे सिल्वर इस तरह से क्यों कर रहा है। देखिए, ब्रेकआउट करने के बाद भी फिर भी वहाँ पर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, यानी कि अपने सपोर्ट को सस्टेन नहीं कर पा रहा है, बार बार वहाँ से ब्रेकडाउन कर रहा है। वो क्यों कर रहा है यहाँ पे समझिएगा गाइस इसको। अभी यहाँ पे इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको डिस्क्लेमर दे दूं, ये video only for educational purpose के तौर में जारी। मैं यहाँ पर किसी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंड ना तो कभी करता हूँ और ना ही कभी करूँगा। आपके प्रॉफिट एंड लॉस की स्वयं रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो गाइस, यहाँ पे जिसने भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ में यहाँ बेल आइकन को दबा लेना ताकि आपके पास टाइम से नोटिफिकेशन एंड अलर्ट मैसेज पहुँच सके। तो लेट्स सी शुरू करते हैं सिल्वर के बारे में। तो गाइस, कल यहाँ पे हमारा बाजार यानी कि इंडियन मार्केट बंद रहेगा और यहाँ पे mcx commodity market जो हमारा है, यानी कि जिसमें हमारा सिल्वर की ट्रेडें चलती हैं, यानी कि mcx मार्केट के अंदर, वो शाम को 5 बजे ओपन हो सकता है। तो यहाँ पे उस चीज़ों को समझ के आप यहाँ पे वर्क कर सकते हैं। अब यहाँ पे समझते हैं सिल्वर के लेवल्स हैं, कुछ एक लेवल्स बताऊंगा आपको, फटाफट से नोट कीजिएगा। यहाँ पे देखिए, 4 आवर्स के चार्ट पर आपको सीधा सीधा आपको समझ में आ रहा होगा जो मैंने यहाँ पे पैटर्न बना के लगाया है। देखिए यहाँ पे सिल्वर में क्या हुआ, सिल्वर में यहाँ पे डबल टॉप बनाया, यानी कि यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, यहाँ पे इसका ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, रिटेस्ट किया, फिर दोबारा यहाँ पे अप साइड में रेजिस्टेंस फेस किया, फिर डाउन साइड में आया। तो यहाँ पे क्या बनाया, यहाँ पे बनाया एम पैटर्न। यहाँ पे आपको एम पैटर्न बनता हुआ नजर आया होगा। ये जो मैंने यहाँ पे मार्क किया है ना, ये इस तरह से यहाँ पे एक एम पैटर्न बनता हुआ आपको नजर आ रहा होगा। और एम पैटर्न का एक ब्रेकडाउन कर रहा है, एम पैटर्न का ब्रेकडाउन कर रहा है और ब्रेकडाउन कर रहा है और साथ में नीचे क्लोजिंग भी कर सकता है, यानी कि सिल्वर एक बार से एक बार फिर से नीचे आने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे आप डाउन साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। डाउन साइड में यानी कि आपको सेवन अठहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह, अठहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह यानी कि seven eight four zero zero, ये टारगेट आपको नीचे में मिलने वाले हैं अगर क्लोजिंग आज इसकी यहाँ पे अगर रनिंग मार्केट में देखो तो यहाँ पे अभी अस्सी हज़ार चार सौ साठ, यानी कि सपोर्ट के, ये जो सपोर्ट था, सपोर्ट के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। सपोर्ट क्या था यहाँ पे इसका? अस्सी हज़ार पाँच सौ, तो सपोर्ट के नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ पे सपोर्ट के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो फिर आपको ये डाउन साइड में अठहत्तर हज़ार चार सौ तक जाता हुआ नजर आएगा अपकमिंग दिनों के अंदर, क्योंकि यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। ये जो ट्रेड लाइन यहाँ पे देख पा रहे होंगे सस्टेन नहीं कर पा रहा है, डाउन साइड में आ रहा है और यहाँ पे डबल टॉप बना है, डबल टॉप के साथ में नीचे रिजेक्शंस कर रहा है डाउन साइड के लिए। तो यहाँ पे अभी सिल्वर अभी थोड़ा चौपी हो सकता है कुछ दिनों के लिए, कुछ टाइम के लिए। तो ऐसे चौपी मार्केट में अभी आप थोड़ा साइडवेज यानी कि साइड में रहें सिल्वर से, तो आप अपने अमाउंट को भी बचा सकते हैं। और जो थोड़ा बहुत अभी कुछ करना चाहते हैं सिल्वर के अंदर तो वो डाउन साइड का कुछ प्लान कर सकते हैं, यानी कि कुछ एक पॉइंटों के लिए, लॉन्ग टाइम के लिए नहीं गाइस यहाँ पे। तो यहाँ पे कुछ एक ऐसा चौपी मार्केट होता जा रहा है सिल्वर का भी, अभी यहाँ पे साइडवेज है, लेकिन अगर इसकी क्लोजिंग हमें आज, यानी कि आज रनिंग मार्केट है के अंदर अगर आज हमें क्लोजिंग इसकी अस्सी हज़ार पाँच सौ से नीचे मिलती है तो फिर आपको नीचे के लिए प्लान करना चाहिए, यानी कि फिर आपको यहाँ तक के लिए प्लान करना चाहिए सिल्वर के अंदर। और फटाफट से वन आवर्स के चार्ट पर चलते हैं एक बार से। वन आवर्स के चार्ट पे क्या सीन है? वन आवर्स पे भी कुछ सपोर्ट बन रहा है, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है। और उसके बाद में एक बार मैं आपको वन डे के चार्ट पर लेकर चलता हूँ फटाफट से। तो वन डे के चार्ट पर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एग्जैक्टली रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, एग्जैक्टली रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और यहाँ पे देखा जाए तो वन डे के चार्ट के ऊपर भी बार बार यहाँ पे, तो यहाँ पे बार बार गाइस यहाँ पे इवनिंग स्टार बन रहा है और यहाँ पर भी इवनिंग स्टार है। तो ये क्या है, वीकनेस के एक साइन यहाँ पे सिल्वर के अंदर। तो वीकनेस के साइन होने के साथ साथ यहाँ पे आपको एक यहाँ पे ये भी नेगेटिव साइन मिल रहा है, ये जो कैंडल यहाँ पे बन रहा है वन डे का, ये भी नेगेटिव साइन है यहाँ पे। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है गाइस, आपको दोबारा से सिल्वर अप डाउन साइड में यहाँ तक आता हुआ नज़र आ सकता है। अप साइड की हम बात करते हैं, अप साइड में क्या लेवल निकलने के बाद में अप साइड में जाएगा, तो उसके लिए एक बार फिर से फोर आवर्स के चार्ट पे चलते हैं। तो फोर आवर्स के चार्ट पे आपको यहाँ पे समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट के ऊपर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इक्यासी हज़ार इक्यासी हज़ार सात सौ मान के चलेगा यहाँ पे। अगर यहाँ पे इक्यासी हज़ार सात सौ का रेंज अगर निकालता है, अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट करता है अप साइड के लिए इक्यासी हज़ार सात सौ का, तो फिर आपको यहाँ पे अप साइड में यानी कि तिरासी हज़ार तक के टारगेट आपको इजीली देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए गाइस, आशा करता हूँ जो लेवल्स आपको बताएँ समझ में आए होंगे, और इसी के साथ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। आशा करता हूँ कि जो भी लेवल्स मैंने आपको बताए हैं अप्लाई करना मार्केट के अंदर।
तो चलिए गाइस वीडियो में क्लोज करता हूँ। Thank you traders.